तो अभी थोड़ा और questions देखते हैं हम लोगे न तो यह वाले दो problems और देखुआ आप एक 15 में आया था, एक 14 में आया था तो पहला problem देखो कैसे करूँगे आप तो साइन T by T, नीचे टी दिख रहा है, साइन उपर दिख रहा है जब यह आपको साइन T by T यह दिख रहा है, तो आपको जो 7 थे यह शायद एक नमर वादा formula वो याद आना चाहिए जो अब मैंने बोला, लाप लास से प्रूफ करको, साइन M T by T, 0 से इंपर T, is equal to pi by 2 when M is positive, minus pi by 2 when M is negative तो इसमें क्या क्या है, आपने 12 common ले लिया, 4 pi common ले लिया, और अब यह देखो यह आपको वापिस अपनी minus infinity से infinity दिख रहा है अब यह जो आपको दिख रही एक symmetric domain लिख रही है, तो symmetric domain में तो आप क्या करते हो, even or not check करते हो, तो check करो तो T को minus T से replace किया, तो cos minus T is cos T, तो यह तो positive हो जाएगा, sin में अगर minus T दालो के तो minus बहार आजाएगा और ऐसे T यहाँ है, इस T को नहीं बूलना, T में minus दालो के तो यह भी minus बहार आजाएगा, तो minus minus plus, minus minus plus हो जाएगा तो यह क्या बन जाएगा, यह जो पूरा function जो भी खाना यह, यह even function है, क्या क्या मेंने T को minus T से replace किया cos of minus T क्या हो जाएगा, plus का cos T हो जाएगा, sin of minus T plus का sin T हो जाएगा, और यह minus T भार, sin of minus T minus भार देगा, और minus यहाँ से बार आएगा, तो minus minus plus, तो यह even function है, तो यह क्या जाएगा, double of 0 से infinity, cos 2 pi T, sin 4 pi T by T dt, यह आगा आपको, और अपने वो जो formula आता है, वो sin T by T की term में होना चाहिए, और यह cos sin है, तो आपने बच्पन में trigonometry पढ़ी होगी, sin A plus B, sin A minus B की formula बता होगे आपको, तो sin A cos भी बना चाहिए, आप sin A plus B, plus sin A minus B divided by 2 से, तो यह आप उपने आप करके देखोगे, और यह आपको आना चाहिए, तो 0 से infinity, sin A plus B, तो sin 6 pi T, plus sin A minus B, sin 2 pi T, divided by 2, तो यह formula बता है, यह sin A cos B मानना, और sin A plus B, plus sin A minus B by 2 करोगे, तो यह आप जाएगा, यह आना चाहिए आपको, हर कीमत में आना चाहिए, 2 T, D T, ठीक है, तो यहाँ से 2 और common ले लिए भाग, तो यह क्या होगे, 8, 24 by 8, तो 3 by pi हो गया ही तो, 3 by pi, और इसको आप अलग लग कर लो, तो एक तो यह होगे, 0 से infinity, sin, 6 pi T by T, d T, प्लस 0 से infinity, sin, 2 pi T by T by T, यह आग आपके पस, ठीक है, तो अब आप में इसको इंटिकेट कर दिए, sin M T by T, और M क्या है 6 pi, जो positive है, तो pi by 2 आपके, sin 2 pi T by T, M क्या है वापके पस, पॉसितिव, यह पिछले वाला फामुला देखो, sin M T पने बोलता है, अगर M positive है तो pi by 2, तो यह भी pi by 2, pi by 2, plus pi by 2, pi हो जाएगा, तो you get 3 by pi, इसका आंसर pi by 2, इसका आंसर pi by 2, तो pi by 2, pi by 2, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 3, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपके प्लस, 3, तेक है, अच्छा question दा है यह, तो इसका लाप्रास का भी use था और इसका भी use था, यह sign M T by T में आपको लाप्रास के time proof करते हूँ, थेक है, अब यह वादा question देखो, यह 14 में आया था, तो यह थोड़ा से बड़ा सा दिख रहे हैं आपको, तो मैंने कहा था आपको अगर कभी भी question कुछ समझ में ना है, तो आप a plus b minus x वाज़ी property तो ज़रूर लगा है देख लाना, तो वही लगा रहा हूँ है, इसको देखना है बिल्कुल बच्चों जैसा हो जाएगा, तो x को replace करेंगे हैं हम लोग a plus b minus x है, तो x को replace किया, आपने a plus b हो गया, 2 plus 0 is 2, minus x, तो x को जैसे हमने 2 minus x से replace किया, तो देखो बहुत जगे x minus 1 इदर भी, x minus 1 में इदर भी है, इदर भी है और इदर भी, तो x minus 1 में directly लिख लेता हूँ, यहाँ पर भार ही, बागी अंदर आराम से replace कर दोगा, तो x minus 1 क्या हो जाएगा, जब x को 2 minus x से replace किया, minus 1, तो यह हो जाएगा, 1 minus x, यहाँ यह क्या हो जाएगा, minus of x minus 1, तो जो आपका x minus 1 है, वो क्या बन जाएगा, minus x minus 1, तो आप रखे देखो, जब आपने x minus 1 को minus of x minus 1 नगा, तो minus 1 का square करोगे तो भी आएगा, x minus 1 का square ही आएगा, तो पहराटन तो सेम ही आएगा, sin में अगर theta को minus theta रख दोगे, तो minus sin theta हो जाता है, तो यह आएगा, आपको sin x minus 1, और minus भार आगया, ठीक है, square, यह i है, तो यह भी i निकाल रहाए आपको, अब नीचे के वह square ही है, तो square नो सेम भी नहीं नहींगा, क्योंकि minus x का square करो यह x का square करो एक ही बात है, तो x minus 1 का करो यह minus भार x, into x minus 1 का square करो, तो एक ही आएगा, 1 का square, plus, अच्छा, cos minus theta is cos theta, यह cos एक even function है, तो यह cos x minus 1 होगया, dx, यह आगे आपका simplify जाने को आएगा, अब आप दोनों को जोड़ दो, तो 2i के आजाएगा, यह और यह एक ही जैसे रिखा है, यह plus में ही, यह minus में तो 0 होगया, तो i is equal to 0, यह ही आपना से होगे, तो इतना tough देखने वाला question भी आपको, वो आपके प्रमास्तर वाली property से easy हो जाता है, चलाओ, तो यह वाला problem देख लो, यह problem के है, mod x sin x dx equal to k5, इसमें आपको k का value निकानना है, ठीक है, तो mod है, तो mod का आपको ध्यान अपना है, मैं आपको बता चुका हूँ, कि जो mod function है, वो काहा sign change करता अपना, अगर अंदर input positive है, तो positive आएगा, input negative है तो negative आएगा, ठीक है, तो अगर आपके पास input positive का होगा, अच्छा, x तो देखो 0 से 2 pi में, x तो positive रहेगा, क्योंकि 0 से 2 pi की बीच में कोई भी negative नमबर तो है नहीं, तो x तो positive यहाना है, तो x तो as it उस भार आजाएगा, और sin की से काना है, क्योंकि sin x जो है, तो 0 से pi में positive आएगा, और pi से 2 pi में negative आएगा, तो यह आएगा आपको 0 से pi, x sin x dx, क्योंकि sin x क्योंकि sin x क्या है, positive है, first and second quadrant में, plus, यह ग्राफ से भी आप देख सकते हैं, pi से 2 pi, यह जाएगा आपका, minus x sin x, minus x sin dx, minus x sin dx, 0 से pi, x sin dx, minus pi से 2 pi, x sin dx, दिया आएगा आपको, basically equal to k pi है, तो k को बार में देख लेंगा, तो अब कैस्वार करोगे, क्योंकि आपको आपको x कहीं दिख जाए, तो आप क्या करिए, वो आपकी ब्रहमास्तर वाली property यूज़ कर लो, यह i1 ले लो, इसको i2 लेना, तो आपने क्या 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 i1 लिया, i1 तो है आपकी पास, 0 से pi, x sin x dx, तो आपका ब्रहमास्तर लगाओ इस पर, तो यह क्या बजाएगा, i1 इक्वल टू, a plus b minus x, तो 0 plus 5 minus x, तो यह क्या पाई minus x, into sin pi minus x, तो sin pi minus x तो क्या आएगा, second quadrant में, तो sin, sin ही रहता है, pi में से minus करने क्या, तो यह sin x ही आजाएगा, sin x, x ही आएगा, 0 से pi, अब इन दो लोग गाएड पर दो, यहां से i1 क्या आजाएगा, 2i1 is equal to, यह minus x वाला, plus x वाला कर जाएगा, pi भार, और यहां पर जो 2i होना है, इसका 2 मैंने नीचे दे दिया, pi by 2, 0 से pi, sin x dx, 0 से pi, sin x dx, तो यह क्या आजाएगा, आपको pi by 2, sin x को इंटिकेट की आपने तो minus cos x, minus cos x, और 0 से pi, तो यहां आपको minus pi by 2 दो भार आगया, cos pi minus 1, cos 0, 1, minus 1, minus 1, minus 2, minus 2 इंटिए यह वाला minus, plus 2, तो plus 2 इंटिए pi by 2 तो pi आजाएगा, तो यह क्या आगे, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, minus 2, तो pi आगया, यहां आगया, यहां आपको pi, sin x dx, आपको i2 करेंगे, तो i2 equal to क्या है, यहां को मिटा देते हैं, और यहां रख देते हैं, pi, तो यह अभी equal to आएगा, pi के बनाबर आए, minus i2 चाहिए अप, तो i2 में क्या करेंगा आप, कि 0 से pi से 2 pi बना आगया, तो pi से 2 pi, तो pi से 2 pi को आएग के तो क्या है, 3 pi minus x, तो pi के जाएगे आप क्या आएगा है, यहां पर, 3 pi minus x, और sin 3 pi minus x क्या आएगा, तो ऐसे करके देख लो, यह 0 होता है, यह pi, फिर दुबारा 2 pi, यह 3 pi, तो 3 pi minus x, कौन से quadrant में आएगा आएगा आपको, second quadrant में, second quadrant में, again sin positive, to sin x, तो यहां आपको आना चाहिए, sin 3 pi का आएगा, जैसे यहां पर क्या आएगा, यहां पर 0, 2 pi, 4 pi, 2n pi आता है, यहां पर, 2, 0, 2 pi, 4 pi, 6 pi, इस जेकर पर odd multiple आता पाईगा, तो यह होता है, 2n plus 1 pi, तो pi, 3 pi, 5 pi and so on, ऐसे यह होता है, आपको आपको जान नहीं है, जा रहा है, तो यह होता है, 4n plus 1 pi by 2, जैसे यहां पर 0 रखोगे तो pi by 2, 3 pi by 2, 5 pi by 2, और यह होता है, 4n minus 1, pi by 2, जैसे में minus वाले होते, minus pi by 2, 3 pi by 2, 7 pi by 2, ऐसे सब, जैसे आपने 1 रखा, इसमें तो, 3 pi by 2, 2 रखा तो, 7 pi by 2 and so on, तो अभी तो हमारे पास आप 3 pi, तो 3 pi इस पे आएगा, 3 pi minus x आगे, आपको second quadrant में, sin positive में आएगा, तो sin 3 pi minus x के आएगा, sin x के आएगा, अब जैसे आपने यह i2, यह रख, i2 और i2 को add किया, तो यह बचेगा आपको 2i2, और यहाँ 3 pi इस पे 2, sin x, 3x, और limit भी यहाँ चाहिए, limit क्या होगी यहाँ पे, अच्छा, limit होगी यहाँ पे, pi से 2 pi, pi से 2 pi, यह मैं मिटा नहीं रहूँ, इस ही में कर रहूँ है, मैं आप तो अलग से करना अपना, sin 3 pi minus x, sin x आगया, यह 3 pi minus x आगया, इन दोनों को जोड़ जी है, तो x फार एग्रम cancel out होगी, 3 pi भार आगया, और यह 2 i2 था, तो 2 इसका नीचे आगया, अब आप कर दो बस इसको, तो 3 pi बे 2 i2, sin x सके आएगा, minus cos x वही, और यहाँ 3 pi बे 2 i बे, यह भी 3 pi बे 2, तो cos अब के आएगा 2 pi से pi, 2 pi से pi आएगा, ठीक है, तो 2 pi से pi आएगा, यह, तो minus 1 लिए आपने, तो cos 2 pi के होजाएगा, cos 2 pi यहाँ पर आएगा, तो 1, cos 2 pi is 1, और cos pi के आएगा, minus 1, तो यह प्लस में आएगा, तो 1 plus 1, 2, और, एक से के आएगा, यह वह pi से 2 pi, अच्छा, पहले इसको बिटा के चलो करीदे तो एक बार, तो यह आए आपने बार, 3 pi by 2, यह पकी बात है, 3 pi by 2, और, minus cos x का minus भाँ ले लिया आपने, यह cos x, और, लिमिट कहां से कहां ते थी अपने को, pi से 2 pi, तो pi से 2 pi, तो यह आएगा, minus 3 pi by 2, minus 3 pi by 2, cos 2 pi होगे आपको, 1, minus cos pi होगे, minus 1, ठीक है, यह 2 होगया, 2 और 2 कैंसर होगे, तो यह minus 3 pi आगया, तो i2 का वैल्यू कहां आए आपने को, minus 3 pi, तो यह i2 आगया, बस आगया अपना अंसर, तो इसको मिदा देते हूं, तो यह आपने नोट कर देना, मैं रब कर देता हूं, तो यह क्या है, pi और इसका अंसर आए, minus 3 pi, तो यह क्या है, आपके पास 4 pi, और यह किसके बराबदा दे रहागा था, k pi, तो अगरे k pi के बराबदा दे रहागा, तो k क्या है, k is 4, very simple, k is 4, चल्द, तो यह भी होगया, k is 4, similarly अब आप वो अला question देवो, cos 4,